हेलो दोस्तों, ये वीडियो मैं उन बच्चों के लिए बना रहा हूँ और ये वीडियो मैं उन पेरेंट्स के लिए भी बना रहा हूँ जिनके जो लोग किसी भी कारणवश इस साल NEET पास नहीं कर पाए हैं। मेरे पास एक्चुअली काफ़ी सारे फ़ोन भी आए हैं और मैसेजेस भी आए हैं कि सर हम NEET फेल हो गए हैं, हम क्या करें, या हमें एडमिशन मिल सकता है क्या, या हमें कौन सी कंट्री में एडमिशन मिल सकता है, या इंडिया में आप दिला सकते हो क्या। तो ये वीडियो मुझे इसीलिए केवल ये क्लैरिफिकेशन देने के लिए ही मैंने ये वीडियो बनाया है कि मेरा आपसे पर्सनली रिक्वेस्ट है और एडवाइस भी है जेन्युइन कि अगर आप NEET फेल हैं तो आप की MBBS करने की जो इच्छा है वो यहीं पर रोक दीजिए। किसी भी तरीके से आप अगर NEET फेल हैं तो आप MBBS नहीं कर सकते हैं, नहीं कर पाएंगे और आपको कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। सॉरी, मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड और हार्श लग सकता है आपको मेरी बात, लेकिन क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि मैं इतना हार्श क्यों हूँ इस बारे में। मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोगों के फ़ोन भी आए हैं, मदर्स के, स्टूडेंट्स के, कि उनको जब वो एक साल या 2 साल पहले गए थे, जब से NEET कंपलसरी हुआ है, वो अलग अलग कंट्रीज में चले गए और दोबारा उनको ऐसा कहा गया था कि आप अगले साल NEET पास कर लीजिएगा, आप इस साल एडमिशन ले लीजिएगा, आपकी पढ़ाई शुरू हो जाएगी, आपके पास एक साल का समय है NEET पास करने का। लेकिन फिर वो बच्चे NEET एक्चुअली पास नहीं कर पाए। ये चीज़ थी 2020 की, लास्ट ईयर की, जब GOVERNMENT ने एक साल का उनको पेंडेमिक की वजह से वेवर दिया था कि कोई बात नहीं है कि आप इस साल NEET पास नहीं कर पाए या दे नहीं पाए, कोई बात नहीं, आप अगले साल दे दीजिएगा। तो वो बच्चे चले गए, लेकिन फिर या उन्होंने किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में इनरोल कर लिया और दोबारा अगले साल भी वो पास नहीं हो पाए इस साल जैसे कि, और वो कहीं के भी नहीं रहे, टू बी वेरी फ्रैंक। वो जिस यूनिवर्सिटी में गए वहां पर वो इसलिए नहीं पढ़ पा रहे हैं क्योंकि अभी तक तो वो साल भर से NEET की तैयारी कर रहे थे। दूसरा, उन बच्चों का एक्चुअली में उतना एटीट्यूड और एप्टीट्यूड नहीं था कि वो MEDICAL की शिक्षा ले सकें। देखिए, आप मेरे को गलत, मतलब मुझे मेरे बारे में आप गलत सोच सकते हैं कि मैं आपको ऐसा कह रहा हूँ कि आप नहीं पढ़ पाएंगे अगर आप NEET भी 720 में से अगर आप 130, 40, 50 नंबर भी नहीं ले पाए हैं तो इसका मतलब ये है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या आगे के एनाटॉमी, हिस्टोलॉजी, पैथोलॉजी सब्जेक्ट्स आपके लिए नहीं हैं। मुझे माफ़ कीजिएगा इतना स्ट्रेट बोलने के लिए। इसीलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप NEET फेल हैं, आप कुछ और अच्छा कोर्स ज्वाइन कीजिए, और अगर फिर भी आपकी डॉक्टर बनने की इच्छा है तो फिर आप अगले साल NEET दीजिए, पहले उसको पास कीजिए, उसके बाद किसी कॉलेज में इंडिया में या अब्रॉड में एडमिशन लीजिए। मेरे यहाँ पर भी ऐसा हुआ था, इस साल NEET का एग्ज़ाम लेट था तो हम लोगों ने उनको एक प्रोविजनल एडमिशन दे दिया था, लेकिन उनको हमने पहले ही बता दिया था कि हम आपको NEET पास होंगे तो ही हम आपको फाइनल एडमिशन देंगे। उन बच्चों ने हमारे यहाँ पर एडमिशन ले लिया था प्रोविजनली, उन्होंने NEET का एग्ज़ाम दिया, NEET का रिजल्ट आया, काफ़ी सारे बच्चे NEET पास हो गए, तो उनकी तो पढ़ाई भी शुरू हो गई है हमारी यूनिवर्सिटी में। लेकिन जो बच्चे फेल हो गए NEET में इस साल, हमने उनका एडमिशन कैंसिल कर दिया और उनको बोला कि हम आपकी सेवा नहीं कर सकते हैं, आप या तो दोबारा NEET दीजिए अगले साल और या फिर कोई अच्छा कोर्स ज्वाइन कीजिए। तो मैं लास्ट में आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आप NEET पास नहीं हैं तो आपको अगर कोई ये मोटिवेट कर देता है, इंस्पायर करता है कि नहीं कोई बात नहीं, आप अगले साल पास कर लेना NEET को, ये तो प्री MEDICAL है, ये तो लैंग्वेज कोर्स है, तो उस बुलावे में मत आइएगा। NMC की गाइडलाइन है कि आपको प्री MEDICAL या MEDICAL ज्वाइन करने से पहले आपका NEET क्वालिफाई होना चाहिए। उस चीज़ का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, कोई शॉर्टकट नहीं है। तो अगर आपने NEET पास नहीं किया है तो आप इस जर्नी को यहीं रोक दीजिए। अगर आपने गलती से कहीं पर एडमिशन ले भी लिया है MEDICAL कोर्स में, MBBS कोर्स में या प्री MEDICAL में या लैंग्वेज कोर्स में, तो बात कर लीजिए, सोच लीजिए ये गलत है जो भी हो रहा है। दोनों तरीके से गलत है, लीगली भी गलत है, और साथ में मैं आपको सही बता रहा हूँ, आप जो MEDICAL की जो पढ़ाई होती है वो स्ट्रिक्ट होती है, आप वो पढ़ाई नहीं कर पाएंगे अगर आप NEET का एग्जाम जैसा एक बहुत ही हल्का फुल्का एग्जाम भी आप पास नहीं कर पाए। I am very sorry बच्चों, मैं इतना हार्श बोल रहा हूँ, लेकिन मैं आपके भले के लिए बोल रहा हूँ, वो आपको पता है। पेरेंट्स प्रेशर में होते हैं, सोशल एक प्रेशर होता है, इमोशंस होते हैं, लेकिन प्लीज़ आप इन चीज़ों में मत जाइए। हर पांचों उंगली बराबर नहीं होती है। ज़रूर आप में, आपके बच्चों में कुछ अलग टैलेंट होगा, कुछ अलग कोर्स होगा, किसी अलग प्रोफेशन के लिए आप बने होंगे, आप उसको चूज कीजिए और अपनी तरक्की कीजिए। मेरा पूरा पूरा आशीर्वाद है आपके साथ। May God bless you. आप जिस भी क्षेत्र में जाएंगे जरूर तरक्की करेंगे, लेकिन उसी क्षेत्र में जाएं जिस क्षेत्र के लिए आप एकेडमिकली क्वालिफाइड हैं और आप जिंदगी भर उसको आप प्यार भी करेंगे और उस प्रोफेशन में आप अच्छा करेंगे भी। इसलिए मेरी बात का बुरा मत मानिएगा और आगे बढ़िए, अच्छे से अच्छा कीजिए, अच्छी पढ़ाई कीजिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए और जो भी प्रोफेशन आपको अच्छा लगता है MBBS के अलावा उसको चूज कीजिए, और नहीं तो अगले साल दोबारा NEET का एप्लीकेशन भरिए और दोबारा NEET दीजिए और कोशिश कीजिए पहले से डबल नंबर आए। बहुत बहुत धन्यवाद। God bless you.